वैसे ट्रेन में population ही बहुत बड़ी होती है तो सायद आपको royal और luxury feeling ना आती हो बट आज के इस वीडियो में आपको इंडिया के top 10 luxurious train के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें अगर आप travel करते हो तो आपको राजाओं महराजाओं जैसी feeling आती है और ये ट्रेन भारत की सान तो है ही साथ ही इन ट्रेन्स का नाम दुनिया के सबसे luxurious ट्रेनों में गीना जाता है इनके ticket से इतने महंगे होते हैं इस सायद आपको अपने घर के समान तक बेशने पड़ जाएं तो चली जानते हैं उन ट्रेन्स के बारे में बड़ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो subscribe कर लिजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे की आने वाले वीडियो के notification आपको मिलते रहेंगे और साथ ही मुझे facebook page पर भी follow कर लिजिए वहाँ पर भी आपको ऐसे ही वीडियो जिमिलती रहती है नमबर 10 पर है heritage on wheels भारत की सबसे पुरानी लग्जरी ट्रेनों में से एक है heritage on wheels राजस्थान की सेय करवाती है इसकी सानों सौकत में कोई कमी नहीं है यह एक मात्र ट्रेन है जिसमें आप चिपेश लग्जरी ट्रेन इंडिया कह सकते हो इसका रूट राजस्थान से बीकानेर नवलगड और पूरे शेखावटी हिस्से से लेकर निकलता है इस बेहत खुबसूर ट्रेन में सफर करने का किराया 10,000 से 20,000 के बीच है गेर ट्रेन हपते में किवल दो दिन जैपूर से चलती है साही कैबिन, कंटिमेंटल, लोकल रेस्टोरेंट और लग्जरी बार इस ट्रेन को हर तरह से लग्जरी बनाते है नमबर नाइन पे है पंज तक्त दर्षन ट्रेन गेर ट्रेन खास तोर पर सिक समाज के लिए बनाई गई है जिसमें बैटकर आप एकी बार में देश के प्रमुक पांच कुरुद्वारों के दर्षन कर सकते हैं इस ट्रेन में पंजाबी संस्कृति की जलक साफ साफ दिखाई देती है इस ट्रेन का रूट दिल्ली, अमरित्चर, सरहिंद और भटिंटा तक है और ये सफर केवल चार दिनों में ही तै हो जाता है ये ट्रेन अपने आप में सबसे अनोखी और अलग है नमबर एट पे है महापड़ी निर्माड एक्सप्रेस ये एक special luxury ट्रेन है जो बहुत धर्म का दर्शन कराती है इस अध्यात्मी ट्रेन में मलाएं पहना कर स्वागत किया जाता है इस ट्रेन का सफर भगवाल मुद्ध की जीवन के साथ साथ चलता है मतलब ये कि उनके जन्म अस्थान से लेके उनके निर्वाड अस्थान तक ये ट्रेन सब जगह लेके जाती है दिल्ली से बिहार और नेपाल तक जाने वाली ये देश की चुनिंदा इंटरनेशनल ट्रेनों में से एक है क्योंकि ये ट्रेन नेपाल तक जाती है और इस ट्रेन में 7 दिनों के पैकेज के लिए 75,000 से 2nd कलास के लिए 60,000 रुपे लगते हैं इंडियन सिटिजन को 10% की छूट भी मिलती है यात्रियों को कोई प्रॉबलम ना हो इसलिए एक हिंदी भासा का ट्रांसलेटर भी दिया जाता है सारे बहुत धर्मों को कम समय में एक और असानी से पहुंचने का ये बहुती बहतरीन साधन है इंडिया की सबसी पुरानी लगजरी ट्रेन है रोयल ओर्येंट एक्सप्रेस ट्रेन जो बिटिश राज के दौरान सुरू हुई थी 1855 से चलने वाली ये ट्रेन दिल्ली से चलकर राजस्थान और गुजरात के हर बड़े सहर तक का सफर कराती है इस फाइफ स्टार ट्रेन में एक सांदार कैबिन, कई तरह के खाना बनाने वाले रेस्टोरेंट और एक बार भी है इसके अलावा अगर आप बोर हो जाते हैं तो इसमें एक लाइब्रेरी भी है जो हर एक यात्री के लिए खुली रहती है इसके लक्जिरियस कैबिन्स में एसी, टीवी और पर्शनल बाथरूम भी है इसकी खास बात यह है कि यह हमेशा समय पर चलती है इसकी एक टिकट की किमत आठ हजार रुपे पर डे है इतने अरामदायक सफर के लिए आठ हजार रुपे तो कोई जादा नहीं है वैसी आप क्या कहना है, कोमेंट सेक्षन में जरूर बताएं नमबर सिक्स पे है, फैरी क्वीन एक्सप्रेस अगर आप एक छोटे और रिफ्रेसिंग सफर पर जाना चाहते हैं तो यह ट्रेन आपके लिए बनी है दिल्ली से अलबर को जाने वाली फैर क्वीन एक्सप्रेस कुछ ऐसा ही सफर कराती है सरिस्का नेशनल पार्क तक तुरिस्ट को ले जाने के लिए इस ट्रेन को शुरू किया गया था कई अवर्ड से समानित इस ट्रेन का रहना और खाना फ्री है इस ट्रेन का मुख्यो देश सरिस्का नेशनल पार्क की जंगल सफारी तक तूरिष्टों को ले जाना है 11,000 रुपे में दो दिन तक सुख भरी यात्रा ये ट्रेन कराती है जो महिने में सिर्फ दो दिन ही चलती है इस ट्रेन के बनावट ऐसी है कि आप बैठे बैठे ही सामने की तरब देख सकते हैं अगर आप पूरे साउथ इंडिया का टूर करना चाहते हैं तो दो गोल्डेन चैरियाट से बेस्ट कोई और तरीका नहीं है पूरे साउथ इंडिया का टूर केवल आठ दिनों में कराने वाली ट्रेन वाकई में एक साही है दोजर आठ में स्टार्ट होई इस ट्रेन में साही बैठक, कई सारे रेस्टोरेंट और एक मॉडरेन जीम भी है गोल्डेन चैरियाट को बैस्ट ट्रेन जर्नी इंडिया में गिना जाता है अगर आप लंबे समय की वज़़े से ठक चुके हैं तो इस ट्रेन का आईरवेदिक श्पा आपकी सेवा में हर समय हाजी रहेगा एसिया बैस्ट लगजरी ट्रेन का खिताब भी इस ट्रेन के नाम है बेंगलोर, मैसूर, हमपी, गोवा, पंडुचेरी, मदुरई जैसी सारी फेमस जगयों से ये ट्रेन गुजटती है गर ट्रेन इतना लगजरी है तो इसकी टिकट भी महंगी होगी इसके एक टिकट की कीमत 2,60,000 से 4,30,000 तक का है गोल्डेन चरियट के दो टूर पैकेज हैं पहला साउधर्न, स्प्लैंडर, दूसरा प्राइड ओफ द साउथ नमबर फोर पे हैं डेकन ओडेसिटी महाराष्ट और गुजरात के खुपसूरत अस्थानों तक ले जाने वाली इस ट्रेन की बनावट किसी महल से कम नहीं है सारे लगजरी ट्रेनों के अलग डेकन ओडिशन में लॉंज और पर्सनल कॉन्फरेंस कार की सुविधा है इस ट्रेन का रेश्टोरेंट से मिलने वाली मन पसंद खाना और म्यूजिक सफर को बेहदी अरम रायक बनाता है मुंबई की सोर से लेकर अजन्ता की गोफाव तक गोवा के बीच और नासिक के मंदिरों तक इस ट्रेन का सफर सपने जैसा है डेकन ओडिसी से डिलक्स कैबिन 4,20,000 से स्टार्ट होते है पर्सेंटाइल सूट की किमत 9,24,000 है ये ट्रेन हमेशा समय की पावंद और हॉस्पिटालिटी के लिए आगे रहती है अमर थर्ड पे है पैलेस ओन विल्स ये ट्रेन एक चलता फिरता पैलेस है राजस्थान घूमने के लिए इस ट्रेन को खास तोर पर बनाया गया है इस ट्रेन में बेहदी खुबसूरत पैंटिंग्स है मारवाडी, पकवान और ठेट मारवाडी हॉस्पिटालिटी सभी आत्रियों का दिल खुस कर देती है इस लक्जरी ट्रेन का सफर नई दिल्ले से जैपूर और चितोर होते हुए जैसल मेर उदैपूर और जोदपूर को जाता है ट्रेन का लक्ष राजस्थान के सारे टूरिस्ट स्पॉर्ट को कवर करना है इस ट्रेन में आपको कई फॉरेंज इंजोय करते हुए मिल जाएंगे इस ट्रेन में एक व्यक्ति का किराया पचास जार से एक लाख दस जार रुपे तक का है नमबर टू पे है रोयल राजस्थान ओन विल्स इस ट्रेन का टिकट खरिदने के लिए सायद आपको अपने घर का सामान भी बेजना पड़ जाए आगरा के ताज महल से लेकर वारड़सी के गंगा घाटों तक खजरों के मंदिर से राजस्थान तक का ये ट्रेन भारत की अदभूत सुन्दरता को दिखाता है कई अवार्ड से सम्मानित ये ट्रेन वाकई में भारत की स्थान है इस ट्रेन के 14 केबिन्स में हर तरह की सुगधाये हैं लाइक, चीम, स्पा, रेस्टोरेंट, फ्री वाइफाई, एन पर्सनल टीवी कम समय में नौर्ट इंडिया को देखने के लिए ये एक सांदार तरीका है मैक्सिमम विदेशी भारत को जानने और समझने के लिए इस ट्रेन को ही चुनते हैं विकोज यहां की महमान नवाजी बहुती लगजिरियस स्टाइल में होती है नमबर फर्स्ट पे है महाराजा एक्सप्रेस महाराजा ट्रेन भारत की सबसे लगजिरियस ट्रेन है और साथ ही ये दुनिया की सबसे लगजिरियस ट्रेनों में से एक है यह ट्रेन साही अंदाज में भारत दर्सन के लिए खास तोर पर बनाई गई है महाराजा एक्सप्रेक्स का सफर केवल अप्रेल से अक्टूबर तक किया जा सकता है इसका नाम दुनिया की पांच सबसे खुबसूरा ट्रेंस में गिना जाता है महराजा एक्सप्रेस के हर यात्री को बार और लाउंज में कम्प्लिमेंटरी बियर, पाइन, स्नेक्स दिये जाते हैं डिलक्स केबिन, AC, LED TV और पर्शनल बात्रूम ये सब इस टेन के हर केबिन में होते हैं अगर आप बोर हो जाते हैं तो आप इस टेन की बुटिक में जाकर कुछ शॉपिंग भी कर सकते हैं जहां केवल सबसे बेहत्रीन कलेक्शन को ही रखा जाता है इसका टिकट इतने महेंगे होते हैं कि सायद आपको अपनी किडनी तक बेचनी पड़ जाए महाराजा एक्सप्रेस के डिलक्स केविन की टिकट्स तीन लाख पचास हजाड से स्टार्ट होती है और पर्षेंडाइल स्टूट की कीमत सोले लाख उर्पे तक जाती है तो फ्रेंड्स ये थे वो इंडिया के टॉप तेन सबसे लक्जिरी ट्रेन उमीद है इस वीडियो में आपको बहुती इंजोई मिलाओगा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक करें, सेयर करें और चैनल को भी जरूरी सब्क्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में